नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुरजीत श्यामल और आप देख रहे हैं Worker Voice.in. आज हम बात करेंगे Gratuity के बारे में कि Gratuity आपको कब मिल सकता है, Gratuity kya hai और इसका कैलकुलेशन कैसे करेंगे, इन तमाम बातों की जानकारी हम लेने जा रहे हैं। इसका मुख्य वजह यह है, काफ़ी आप लोगों का कमेंट आ चुका है, आप प्राइवेट में काम करते हैं, सरकारी किसी विभाग में कॉन्ट्रैक्ट पे काम करते हैं, आउटसोर्स में काम करते हैं, तो क्या आपको Gratuity मिल सकता है और इसका क्या-क्या प्रावधान है, हम इसको मोटे तौर पे जानेंगे। इससे पहले आप लोगों से अनुरोध है कि आप हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो जल्द से जल्द इसको सब्सक्राइब कर लिए और इसके साथ ही जो बेल आइकन है उसको ज़रूर क्लिक कीजिए, ताकि हम इस चैनल पे जो भी वीडियो आपसे संबंधित अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो। लेकिन उससे पहले लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आइए हम इसको स्टेप बाय स्टेप करके जानते हैं। दोस्तों, हुआ ऐसा कि अभी पीछे पटना गया था, वहाँ पे एक महिला कर्मचारी से मुलाकात हुई जिनकी उम्र करीब 55 साल थी और वो अपनी Company में जहाँ पे 100 से भी अधिक कर्मचारी काम कर रहे थे उसमें वो पिछले 30 साल से काम कर रही थी। उन्होंने बताया कि अगले 5 साल के बाद मैं रिटायर हो जाऊंगी और हमारा पीएफ का इतना इतना पैसा कटता है तो हमें इतना मिलेगा। तो मैंने बोला कि भाई Gratuity भी आपको मिलना चाहिए। तो बोलते कि नहीं, हमें तो बताया गया आपको नहीं मिलेगा। मैंने बोला कि जब आपका पीएफ कटता है और आपका 10 से ज़्यादा कर्मचारी वहाँ पे काम कर रहे हैं तो बिल्कुल आपको Gratuity भी मिलेगा। तो उन्होंने मुझसे पूछा कि कितना मिलता है, फिर मैंने उनको बताया तो काफ़ी खुश हुई। उन्होंने मुझसे नंबर लिया और बोला कि मैं रिटायर कर जाऊंगी तो आपको फ़ोन करूंगी। तो मैंने उनको बोला कि बिल्कुल आप बिल्कुल मांग कर सकती हैं, अगर नहीं मिले तो बिल्कुल आप मुझे कॉल कीजिए। इसके अलावा मैंने उनको चैनल के बारे में बताया, तो शायद वो देख रही हों कहीं, तो बाकी लोगों को भी इसके बारे में जानकारी होना चाहिए, क्योंकि कई जगह हम 10 साल, 15 साल, 25 साल से काम करते रहते हैं। ऐसे तो ये रिटायरमेंट बेनिफिट है, लेकिन कभी-कभी Company बदलते समय भी कुछ टर्म एंड कंडीशन के साथ आपको ये मिलता है, लेकिन उसके लिए आपको इसकी जानकारी होनी चाहिए। आप में से जो लोग भी Job करते हैं, Gratuity का नाम सबने सुना होगा, हो सकता है किन्हीं किन्हीं ने नहीं भी सुना होगा, लेकिन आज जब हम बताएंगे तो इसमें आपको ये भी जानकारी देंगे कि किस तरह से आपका Gratuity आपको मिलना चाहिए, नहीं मिलना चाहिए, आप इसके दायरे में आते हैं, नहीं आते हैं, इसके लिए क्या-क्या पॉसिबिलिटी है, ये सारी बातों पे हम चर्चा करेंगे। आप जब भी किसी Company में काम करते हैं तो Salary के साथ-साथ एक हिस्सा जो होता है Gratuity का भी होता है, जो कि ऐसे तो कहा जाता है रिटायरमेंट बेनिफिट है, यानी कि रिटायर करने के बाद दिया जाता है, लेकिन कुछ प्रावधानों के हिसाब से कम से कम आपने अगर 5 साल की Service पूरा कर ली है तब भी आपको ये मिलता है। किसी सरकारी या प्राइवेट Company में काम करने वाले कर्मचारी Gratuity के हकदार होते हैं। अभी हाल ही में Labour Ministry ने Gratuity की जो कर मुक्त की सीमा है 10 लाख से बढ़ा करके 20 लाख कर दी है और इसके साथ ही 1 जनवरी 2016 से इसको सरकारी के साथ साथ प्राइवेट एम्प्लॉय के लिए भी लागू कर दिया गया है।
आप अगर किसी निजी Company या सरकारी संस्थान में काम कर रहे हैं तो Company क्या करती है, आपके सेवा के बदले यानी कि रिटायरमेंट के टाइम में एक अतिरिक्त लाभ देती है जिसको Gratuity कहा जाता है। और ये जो होता है कर मुक्त होता है, जैसा कि मैंने पहले बताया है। इसके लिए अगर आपने पाँच वर्ष की सर्विस पूरा कर ली है तो Job छोड़ते समय भी आप इसके हकदार होते हैं और उसके अलग अलग कुछ टर्म एंड कंडीशन है, उसमें भी Gratuity का भुगतान किया जाता है, जिसको हम बाद में जानेंगे। आप अगर किसी सरकारी या प्राइवेट Company में कॉन्ट्रैक्ट या आउटसोर्सिंग के माध्यम से काम कर रहे हैं तो उसमें क्या करता है, जो आपका प्रिंसिपल एम्प्लॉयर है वो ठेकेदार हर एक साल, दो साल और तीन साल पे चेंज कर देता है। तो उसका जो चेंज करने का मुख्य उद्देश्य यही होता है कि ये जो Gratuity का जो लाभ है उससे आपको वंचित किया जा सके, यानी कि आपको पाँच साल की सर्विस ही पूरा नहीं होने दी जाती है और इस तरह से वर्कर्स का शोषण किया जाता है। दूसरे शब्दों में हम कह सकते हैं, आप काम तो लगातार बीस बीस साल, दस दस साल से कर रहे हैं, लेकिन आपकी सर्विस ब्रेक कर दी जाती है, जिसकी वजह से इसका लाभ आपको नहीं मिल पाता है। इसका लाभ लेने के लिए एक ही ठेकेदार के माध्यम से कम से कम पाँच वर्ष की सेवा पूरी होनी चाहिए। इसको आपको हमेशा याद रखना है। अब हम जानते हैं कि Gratuity एक्ट होता क्या है। Gratuity वेतन का वह हिस्सा होता है जो कर्मचारियों की सेवा के बदले एक निश्चित अवधि के बाद दिया जाता है। आयकर अधिनियम धारा दस दस के मुताबिक किसी भी निगम या Company में मिनिमम पाँच वर्ष की सेवा अवधि पूरी करने वाला हर एम्प्लॉय Gratuity का हकदार होता है। Gratuity act 1972 के अनुसार कर्मचारियों को उसकी सेवा के प्रत्येक वर्ष में पंद्रह दिन का वेतन Gratuity के तौर पे दिया जाता है। इस एक्ट के तहत कर्मचारी वो है जिसको Company अपने पेरोल पे रखती है और ट्रेनी यानी कि जो प्रशिक्षु हैं Gratuity के हकदार नहीं होते हैं। इसको आपको हमेशा ध्यान रखना है। और Gratuity के द्वारा मिले हुए 20 लाख रुपए तक की राशि पर कोई टैक्स नहीं दिया जाता है और आपको हमेशा ध्यान रखना है किसी भी Company में 10 या उससे अधिक एम्प्लॉय है तो आप Gratuity के हकदार होते हैं, यानी कि आपको हर हाल में Gratuity मिलना चाहिए। अब आपका सवाल आता है कि Gratuity कौन देता है, यानी कि आपको कौन प्रदान करता है। एम्प्लॉयर को स्वयं के फंड से आपके Gratuity का भुगतान करना होता है। वहीं कोई कोई एम्प्लॉयर क्या करते हैं, किसी जीवन बीमा Company से ग्रुप Gratuity खरीद लेते हैं जिसमें कि वो कंट्रीब्यूशन जमा करते हैं। कभी-कभी एम्प्लॉय भी उसमें अपना कंट्रीब्यूशन दे सकता है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। अब सवाल आता है कि Gratuity का कैलकुलेशन कैसे करते हैं, यानी कि इसका गणना कैसे करते हैं। Gratuity का गणना करना बहुत ही कठिन काम नहीं है। यह उन एम्प्लॉय के लिए लागू होता है जो किसी प्राइवेट Company या सरकारी विभाग में काम करते हैं, वो Gratuity के हकदार होते हैं। ऐसे तो आपका एम्प्लॉयर या Company जितना ज़्यादा चाहे उतना आपका Gratuity का भुगतान कर सकता है, लेकिन कम से कम उसको जो सरकार के द्वारा तय एक्ट है उतना भुगतान करना अनिवार्य है। इसके लिए एक फार्मूला तय किया हुआ है, उस फार्मूला के हिसाब से कम से कम उनको पे करना होता है। अब आप पूछेंगे कि वो फार्मूला क्या है और किस तरह से हम Gratuity का कैलकुलेशन कर सकते हैं। आप में से काफ़ी लोग कैलकुलेशन बता देने के बाद भी बार बार कमेंट करते रहते हैं। इस बार आप ध्यान से देखिएगा कि किस तरह से इसको कैलकुलेट किया जाता है। इसके साथ ही इसके बारे में हमारे ब्लॉग में जा कर के आप पढ़ सकते हैं, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहाँ भी पूरा फार्मूला लिखा होगा और किस तरह से आपको क्या क्या कैलकुलेट करना है, क्या क्या कंपोनेंट को किससे गुना करना है, ये सारा कुछ डिटेल में बताया हुआ होगा। ऐसे हम यहाँ जानते हैं। जैसा कि हमने पहले बताया, कोई भी एम्प्लॉय जो कि 10 या 10 से अधिक एम्प्लॉय वाले स्थान पे काम करता है, इसके बारे में ये भी है कि अगर एक बार 10 की संख्या पूरी हो गई, कल को हो सकता है 8 हो जाए, 7 हो जाए, तब भी उस एक्ट के अंतर्गत आएगा। इस बात को आप हमेशा ध्यान रखें। कहीं कहीं क्या होता है, अभी 10 की संख्या में लोग काम कर रहे हैं और उसमें से 2 छोड़ के चला गया तो 8 हो गया, तो एम्प्लॉयर उस पर इनकार नहीं कर सकता, वो ये नहीं कह सकता है। एक बार आप उसके रिकॉर्ड में जब 10 आ गया तो आप Gratuity के हकदार होते हैं। Gratuity का जो कैलकुलेशन है, आपके नौकरी छोड़ने का जो साल है उसमें जो Salary दिया जाता है उसका और आपका वर्किंग ईयर, कितने साल आपने काम किया है, ये दो महत्वपूर्ण कारक है। इसी के आधार पे इसका कैलकुलेशन होता है। और आपका जो Salary में मेन जो होता है वो बेसिक और डीए, इन दोनों को मिला करके ही हम कैलकुलेट करते हैं। हम एक एग्जाम्पल के तौर पे इसको समझते हैं। मान लीजिए कि आप में से किसी एक आदमी का नाम सुरेश है और आपने किसी Company में 10 वर्ष काम किया। आपने जो लास्ट Salary आपको मिली है, यानी कि आपका जो Salary स्लिप है उसमें आपका अंतिम जो बेसिक है वो बीस हज़ार रुपया है और डीए यानी कि महंगाई भत्ता जो है वो पाँच हज़ार रुपया है। तो इसका हम कैसे कैलकुलेशन करेंगे वो हम देखते हैं। इसका जो फार्मूला है, बेसिक Salary प्लस डीए, इसको 15 से गुना करना होता है, फिर इसको इनटू यानी कि जितने साल आपने काम किया और बटा 26, यहाँ पे एक महीने में 26 दिन माने गए हैं, इसलिए यहाँ पे हम, जहाँ पे जैसा कि मैंने बताया था सुरेश की जो बेसिक है वो बीस हज़ार है और डीए पाँच हज़ार है, इस दोनों को ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद 15 दिन से गुना करेंगे, गुना करने के बाद आपको 10 से गुना करना है और उसमें 26 से भाग देना है। तो इस तरह से जो सुरेश का Gratuity निकलेगा वो निकलेगा एक लाख चौवालीस हज़ार दो सौ तीस रुपया छिहत्तर पैसे का। इस तरह से आप भी अपना Gratuity खुद से कैलकुलेट कर सकते हैं। इसमें कोई बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, इसमें गुना भाग का खेल है बस, और आप कैलकुलेटर से, मोबाइल से जैसे भी हो कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके बाद भी अगर आपको असुविधा हो तो नीचे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। कोशिश करूंगा जो हमारा ब्लॉग है उसमें डिटेल में आपको बताऊं और उस फार्मूला का यूज़ करके आप जान सकते हैं, आप मांग कर सकते हैं। इसके आगे अगर आप जानना चाहते हैं जो Gratuity क्लेम कैसे करें, अगर आपका एम्प्लॉयर आपका Gratuity नहीं दे रहा है तो उसके लिए क्या करना है, तो आप नीचे कमेंट करके आप बताएंगे तो उसके बारे में भी मैं डिटेल में जानकारी आपको दूंगा। दोस्तों उम्मीद करूंगा आपको जानकारी अच्छी लगी हो, और अगर आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करेंगे। इसके साथ ही जल्द ही हम एक नई जानकारी के साथ आपसे मिलते हैं। विदा लेता हूँ, धन्यवाद।